साल 1993 में एक फिल्म आई थी संग्राम जिसमें आज देव गन के साथ आईशा जुलका और करिश्मा कपूर भी नजर आये थे आपको बता दें कि उस दोरान ये दोरों ही अभी नीट्रियां टॉप पर थी आईशा जुलका और करिश्मा कपूर एक साथ इस फिल्म में जब काम कर रहे थे तब इस बीच कुछ ऐसा हुआ कि लोगों ने इसका जिम्मेदार आईशा जुलका को आज अ होम ब्रेकर बताया और करिश्मा कपूर को लोगों का करियर खराब करने वाली बताया नुरसल खबरे थी कि उस वक्त जिस फिल्म में आईशा करिश्मा और रजदेवगन काम कर रही है उस फिल्म के डारेक्टर से आईशा जुलका का अफैस शुरू हो चुका है और ये बात जब करिश्मा को पता चली तब उन्होंने महसूस किया कि उन्हें साइड लाइन किय जा रहा है और आईशा जुलका को जादा स्कुरिण स्पेस देया जा रहा है बता दें कि ये बात करिश्मा से बरदाश नहीं हुई और उन्होंने फिल्म के डारेक्टर लॉरंस जुसुजा की पतनी से इस बात की चुगली कर दी हालनकि जब लॉरंस जुसुजा की पतनी आईशा जुलका और लॉरंस को एक साथ रंगे हाथों पकड़ा तब उन्होंने आईशा जुलका को दंदना कर चार पाच थपड जड़ दिये थे इतना ही नहीं इसके बाद से ही आईशा जुलका ने सेट पर आना बंद कर दिया था इसके बाद करिश्मा से जब इस बारे जुसुजा के अफैर की खबर लॉरंस की पतनी को दी है तब करिश्मा ने इस पर कहा कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा लॉरंस की पतनी ने मुझसे मेरी गाड़ी मांगी थी और मैंने सिर्फ उन्हें अपनी गाड़ी दी थी इसके अलावा मेरे उन से कोई बाच जुद न आया था तब करिश्मा कपूर ने कहा था कि यह मेरा निजी मामला है कि मैं फोटोस क्लिक करवाओं या ना करवाओं विल दोस आपको बदा दे कि अपने वक्त की जानिमानी अभिनेत्री करिश्मा कपूर ने यू तो कई सारे कॉंट्रोवेसी क्रिएट की है लेकिन फिल्म हमें कॉमेंट करके जोर बताएं किस बड़ी खबर के बारे में जोआन कर आपको कैसा लग और इस पर आपका क्या कहना है